फिटकरी के चमत्कारी उपाय। यूट्यूब चैनल के सभी भाइयों बहनों को मेरा नमस्कार। हाँ भाइयों बहनों, आज मैं फिटकरी के चमत्कारी गुण व औषधीय गुणों के विषय में बात करूँगी। फिटकरी का आयुर्वेद में एक अलग स्थान है। पहले समय में आरओ या फ़िल्टर नहीं हुआ करता था। कुएँ से या सरकारी नल से ही पानी मिलता था। कुएँ से पानी भरकर एक बड़े बर्तन में भर दिया जाता था। फिर एक फिटकरी का टुकड़ा लेकर उसमें तीन से चार बार गोल गोल घुमा दिया जाता था। जब पानी निथर जाता था तो वह दूसरे बर्तन में छान कर भर दिया जाता था। नीचे पानी का कचरा रह जाता था। गर्मियों में मिट्टी के घड़े में पानी ठंडा कर हम सभी लोग पीते थे, जो स्वास्थ्य के लिए बहुत लाभकारी व गुणकारी था। है ना चमत्कारी गुण? दूसरा चमत्कारी गुण, भाइयों बहनों, नज़र उतारने का बहुत ही बढ़िया उपाय फिटकरी है। एक अलग कमरे में बच्चे को ले जाइए, एक छोटा सा टुकड़ा फिटकरी का हाथ में ले लीजिए, एक मिट्टी की दियाली में चार पांच टुकड़ा कपूर ले लीजिए। बच्चे की सात बार फिटकरी से नज़र उतारिए। कपूर के साथ फिटकरी भी रखकर कपूर जला दीजिए, फिटकरी भी जलकर फूल जाती है। ये काम कमरे से बाहर कीजिए, खुली जगह में, बंद कमरे में नहीं करना चाहिए। फिटकरी जलकर किसी न किसी आकार की बन जाती है। लोग कहते हैं कि नज़र लगाने वाले का चेहरा बन जाता है, परंतु ऐसा कुछ नहीं है। ये तो फालतू का वहम है, ऐसा कुछ नहीं होता है। हाँ, नज़र बहुत अच्छी तरह से उतर जाती है। फिटकरी का तीसरा गुण मैं आपको बता रही हूँ। फिटकरी के अनेकों औषधीय गुण हैं। यदि कहीं कट जाए, खून निकल आए तो तुरंत फिटकरी लगाएं, खून रुक जाएगा। यदि आपके हाथों में या पैरों में इन्फेक्शन हो गया हो तो फिटकरी के पानी में पहले साफ रुई से भिगोकर रुई से पोंछिए, फिर फिटकरी के थोड़े से पानी में एक चम्मच सरसों का तेल, थोड़ी सी पिसी हल्दी, हल्दी शुद्ध होनी चाहिए, बाज़ार की पिसी हल्दी में मिलावट होती है। जिस जगह पर आपको तकलीफ़ है वहाँ पर रुई से धीरे धीरे लगाइए, आपको अवश्य आराम मिलेगा। रसोई और बाथरूम में फिटकरी अवश्य रखें। एक कांच की प्याली में पॉलीथीन में बांधकर ढक कर रखिए। पॉजिटिव एनर्जी आती है और नेगेटिव ऊर्जा दूर भगाती है। भाइयों बहनों, अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आए तो अपने कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। धन्यवाद।